हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आशा करती हूँ कि खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सही हैं। और आप लोगों को हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आज है आठवां रोज़ा और आठवें रोज़ा का मेरा आहिल का birthday था। और हम पूरा मतलब पार्टी दिए थे, अफ्तारी का पार्टी दिए थे, तो इसलिए केक वेक भी उसी में मंगा लिए थे। देखिए हम लोगों ने सारे बहन आई थी, चाची भी आई थी और सारे आदमी आए थे लोग। देखिए हम ये सारे बना करके पहले रख दिए हैं और उसके बाद से हम सजाएंगे। तो बंदों का जितना मतलब हम मर्द है उतना छत पर हम लोग खिलाएंगे और जितना औरत है उतना नीचे ही खिलाएंगे। ये देखिए फटाफट सलाद को कटने की तैयारी हो रहा है। और फिर यहाँ पे मेरी बहन जो आलू का सॉरी पुआ बना रही है मीठा, तो ये देखिए बना रही है वो पुआ। तो <clears throat> सारे चीज़ तो बन गया है ऑलरेडी और ये लास्ट में बन रहा है, इसलिए जल्दी जल्दी बना रही है लोग। और समय हो गया था थोड़ा बहुत अफ्तारी का। तो देखिए कितना अच्छा फूले फूले लग रहा है। तो हम अभी लगा देंगे पूरा। तो आप बताइए, देखिए देखिएगा मेरा पूरा वीडियो, क्योंकि मेरा आहिल का birthday है तो इसलिए हम बना लिए हैं वीडियो पहले ही। पहले मैं बताई नहीं थी कि हाँ मेरा आहिल का birthday आने वाला है। मैं बोली कि चलो एक ही दिन बता दूँगी, जिस दिन birthday रहेगा उसी दिन मैं वीडियो बना करके दिखा दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हम जल्दी जल्दी बना रहे हैं। और फिर बाद में जब अफ्तारी कराने के बाद से खाना भी, खाना का भी हम बोल दिए हैं, केक को कटाने के बाद से भी तो हम खाना भी खिलाएंगे। तो हम उतना मतलब धूमधाम से नहीं मनाते हैं कि मेरे बच्चे मतलब घर को सजाएंगे तो ये करेंगे वो करेंगे, नहीं, हम सिंपल से ही मनाते हैं। तो देखिए इधर गोश्त हमारा तल रहा है, गोश्त ताल ताल के निकाल रही है, तल करके फ्राई करके।
तो अभी हम बाद में बनाएँगे ये बिरयानी, क्योंकि अफ्तारी करने के बाद से थोड़ा सा रुक करके बनाएँगे, क्योंकि जब से आज एक एक बजे से ही लगे लगे आदमी का हालत ख़राब हो गया था, इसीलिए हम लोगों ने थोड़ा सा आराम करके उसके बाद से बिरयानी बनाएँगे। तो मैं इसका रेसिपी मैं बाद में आप लोगों को बता दूँगी, क्योंकि ज़्यादा मतलब आदमी थे, ज़्यादा फैमिली थे तो इसीलिए हम लोग इसका रेसिपी अलग अलग नहीं कर पाए। और बच्चे भी तो जानते हैं कि आप लोग कितना परेशान करके रख देते हैं। तो उन्हों, उसने, उन लोगों को तो आदमी मोबाइल दे दिया गया था कि लो आप लोग संभालो और हम लोग फटाफट खाना बना लेते हैं। तो मेरी सा, मेरी दोनों बहन आई थी और खाला आई थी और चाची आई थी, छोटकी, छोटी अम्मी आई थी और सारे मेरी मतलब जितना है फैमिली में सबको मैं बुला ली हूँ। बाकी आदमी आएँगे लो और बाकी आदमी आए थे लो और और आदमी घर पे ही अफ्तारी भिजवाना पड़ा। तो इसीलिए क्योंकि और भी छोटा छोटा बच्चा था लो तो इसीलिए वो लोग नहीं आ पाए लो। तो इसीलिए मैंने कहा कि चलो जाने दो, अफ्तारी का भिजवा दो। तो इसीलिए तो ये देखिए हम अभी ये बना रहे हैं पुआ, मीठिया मीठा पुआ। तो उसमें ये भी रखा जाएगा, जिसको पसंद आएगा वो खाएगा लो, और जिसको नहीं पसंद आएगा वो नहीं खाएगा लो। क्योंकि रोज़ा रहने के बाद से मतलब चटपटी चीज़, तीखी चीज़ ही खाना पड़ता है, तो इसीलिए। और मैं पहले प्रोग्राम करती थी तो मैं नहीं बना पाती थी, लेकिन अब एक एक चीज़ प्रोग्राम करूँगी, birthday हो या कुछ भी हो तो मैं ज़रूर वीडियो बना करके डालूँगी। तो देखिए मैं अभी मैं मेरी बहन बना रही है, क्योंकि मुझसे तो अच्छा वही बना लेती है। मुझे तो थोड़ा सा गोल गोल बनाना पड़ता है तो ऐसे हो जाता है, थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। लेकिन वो देखो कैसे दबा दबा करके कितना बेहतरीन बना रही है, इतना अच्छा लग रहा है, जल्दी फटाफट फूल जा रहा है, इतना बेहतरीन। तो <clears throat> मैंने सारे पकौड़े बना दिए थे, जैसे कि आलू के पकौड़े और चिकन का पकौड़े और गोभी का, चना, जितना फल उल था सब रख दिए हैं। अभी मेरा भाई आएगा तो वो प्लेट लगा करके और छत पर लेके जाएगा, क्योंकि ऊपर ही जितना बंदे हैं उतना खाएँगे लोग, अफ्तारी करेंगे लोग और हम जनानियाँ नीचे करेंगे लोग। तो प्लीज़ मेरा वीडियो को पूरा एंड तक देखना और और आज मेरा बच्चा का जन्मदिन है ना तो इसी के खुशी में मैंने सोचा कि चलो हम लोग तो जन्मदिन मनाते नहीं हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल छोटे छोटे बच्चे हैं तो इसीलिए मैं, हम लोग मना लेते हैं क्योंकि आहिल भी बहुत ज़िद करता है और मेरा बड़ा वाला लड़का और जीशान भी ज़िद करता है तो इसीलिए हम लोग मना ही लेते हैं कि चलो कोई बात नहीं, अपना ही आदमी, अपना ही फैमिली है तो सबको बिटोर करके बन बन, मना लेने से अच्छा ही है और अच्छा लगता है क्योंकि सारे फैमिली जब इकट्ठा हो करके हँसी मज़ाक करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसीलिए मैं बोली कि चलो मना लेते हैं। तो बारह एक बजे से हम लोग प्रोग्राम शुरू किए हैं और इतना हालत ख़राब भा, जितना भाई है वो सब दौड़ दौड़ करके उन लोगों को हालत ख़राब हुआ है। हम लोग हैं आके खड़ा हो हो करके बनाने पे हालत ख़राब हो गया है। रोज़ा रमज़ान में थोड़ा दिक्कत हो ही जाता है। देखिए, ये है हमारा मीठी पूड़ी, जैसे कि पुआ पुआ बोलते हैं गाँव में और पता नहीं यहाँ पे क्या बोलते हैं, मुझे नहीं पता। तो ये देखिए तो इस मैं इतना ज़्यादा हालत ख़राब हो जाता है ना कि क्या बताऊँ, कोई भी चीज़, कोई भी प्रोग्राम करने पे बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाता है। और अब तो रोज़ा में ही मेरे बच्चों को पड़ जा रहा है birthday. और मान के चलो कि बड़ों को तो नहीं मानेगा तो वो तो मान जाएँगे, लेकिन जितना छोटा है उन लोगों को करना ही पड़ता है। इधर देखिए फ्राई हो रहा है पूरा मेरा गोश्त चिकन। तो फ्राई होने के बाद से इसको हम रख देंगे ऐसे ही और फिर जितना हम है अफ्तारी करने के बाद से हम पूरा झा मतलब सफ़ाई, आधा सफ़ाई करके और शांति से हम लोग खाना बनाएँगे। क्योंकि थोड़ा बच्चे इधर उधर हो जाएँगे, सो जाएँगे तो आराम से खाना बनेगा। क्योंकि इसमें भी हड़बड़ाई ना हड़बड़ाई करने से थोड़ा बिगड़ ही जाती है। इतना बच्चे शोर कर रहे थे, इतना बच्चे शोर कर रहे थे कि क्या बताएँ। बहुत ज़्यादा बच्चे शोर करते, कभी इधर चिल्ला रहा है तो कभी उधर चिल्ला रहा है। जैसे लगता है कि सारे के सारे बच्चे ही आ गए हैं। नहीं मैं तो मैं पूरी अच्छी तरह से मैं वीडियो बनाने की पूरा कोशिश करती हूँ। आप लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर देखना और बीच बीच में मुझे समझ में नहीं आता है कि मैं क्या बोलूँ। मैं कभी कभी रुक जाती हूँ क्योंकि थक गई हूँ, इतना ज़्यादा हालत ख़राब हो गया है रोज़ा रह के और पूरा करने पे जैसे लगता है कि एकदम अब अब कुछ ना करूँ, लेकिन क्या करें जब आदमी करता है तो घर का सफ़ाई तो करना पड़ता है, जब उस गंदा घर हो जाता है तो। और फिर कोई बात ना, क्योंकि देखिए साल में एक बार आता है, चाहे ईद हो, चाहे कोई त्योहार हो तो साल में एक बार ही थोड़ा बहुत गंदा हो जाता है। तो जब बच्चे की ही खुशी में सबको खुश रहना चाहिए। तो ये देखिए मेरा भाई अब ये प्लेट लगा रहा है, अब क्योंकि ये ऊपर जाएगा तो पहले ही इसको सब सजा देगा तभी सही रहेगा, नहीं तो ज़्यादा लेट हो जाएगी तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए उसने सारे प्लेट में सजा दिया है। और ये जाएगा अब छत पे पूरा लेकर के और छत पे चलेगा और छत पे भी मैं दिखाती हूँ कि कितना बेहतरीन से ये लगाया था। सारे बंधुओं को मिल गया, सारे भाइयों को, जितना भाई थे, जीजा थे, सबको मिल गया। एक ही जीजा थे और भाई तो समझो कि पूरा ही थे। और पापा और मम्मी का वहाँ पे चला गया दुकान पे, क्योंकि पापा आए नहीं तो इसीलिए वो दुकान ही पे उनके लिए अफ्तारी अम्मी और अब्बू के लिए अफ्तारी दुकान पे ही चला गया। तो देखिए सारा चीज़ इतना हिसाब हिसाब से ये लगा रहा है कि ना किसी को कम पड़े और ना ही किसी को ज़्यादा, क्योंकि ये लोग अफ्तारी कर लेंगे लो तो खाना क्या खाएँगे लोग, इसलिए बोले गए हैं कि ऐसे हिसाब से लगाना ताकि सबको हो जाएगा। और इधर चना है और इधर चना दाल की जिसमें डाल दिए हैं सब काट उट करके, कचरी बोलते हैं। और उधर फल उल है, केला है और सारे सारा फल आया हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं छत पे आ गई हूँ और छत पे दिखा रही हूँ। और देखिए सबसे पहले बच्चों इतना अच्छा से बैठे हुए हैं खाने के लिए, और जिसका birthday है वो इधर बैठा हुआ है। और ये मेरा जिशान लड़का और वो दो और बेटे हैं मेरा सुफियान और साकिब। देखो कितना अच्छा से बैठ के खा रहे, जैसे लग रहा है इन्हीं लोगों का लोजा रोज़ा लगा हुआ है।
देखिए, इतना अच्छा से ये लोग तैयार करके रख रहे हैं। तो सारे ही भाई आए थे, क्योंकि भाई तो बहुत कम पड़ गए, बहुत आदमी आया और बहुत नहीं आए, क्योंकि वो लोग अपने घर पे ही कर लिए। तो मैंने सबको बोल दिया था कि अफ्तारी मेरे घर पे ही आके कर लेना। और ये देखिए खड़ा हुए हैं लोग, सारे भाई। तो अपने में गप सप कर रहे हैं लोग। और बहुत अच्छा लगता है जब पूरी फैमिली इकट्ठा हो करके और हँसी मज़ाक करती है तो इतना अच्छा लगता है कि क्या बताऊँ। और यह हमारा नीचे का अफ्तारी तैयार हो गया है। हम हम और तो सबका देखिए, हम लोगों का नीचे का ही हो गया है तो हम अब नीचे अफ्तारी कर रहे हैं, करेंगे। और बीच बीच में मैं नमाज़ पढ़ने के लिए चली जा रही हूँ तो इसीलिए ये देखिए फ्रेंड, मैं पूरा मतलब आप लोगों को पूरा पूरा दिखा रही हूँ, जो भी चीज़ हम लोगों ने किया है, सारे के सारे चीज़ दिखा रहे हैं। और ये देखिए हमारे बहनोई साहब हैं आते हैं तो बहुत ज़्यादा इनको मज़ाक उड़ाते हैं हम लोग। तो मैं बोल रही हूँ कि कोई बात नहीं, आपकी भी वीडियो डाल देती हूँ, क्योंकि ऑलरेडी ये लुधियाना में इनका बहुत ज़्यादा नाम है तो इसीलिए मैंने इनको भी वीडियो डाल देती हूँ ताकि इनके साथ साथ मेरा भी वीडियो को देख करके और सब्सक्राइब करेगा लो। और ये मैं आ गई हूँ ऊपर, ये देखिए ये देखिए मेरा बच्चा घूम रहा है और ये भी बैठा हुआ है मेरा बेटा। और ये हम लोग ये लोग अफ्तारी कर रहे हैं क्योंकि अब अजान दिला रहे हैं, देख लीजिए। सारे के सारे बैठ गए हैं और ये भी मेरा लड़का है और मेरे बहन का जो लड़का है और एक ये रहा ब्लू शर्ट वाला छोटा वाला, एक उधर बैठा हुआ है। तो ये देखिए अब सारे अब अजान जैसे दिलाएगा तो हम लोग अफ्तारी करना स्टार्ट कर देंगे। और अब आ गया है मेरा बच्चे का बर्थडे मनाने का। तो अफ्तारी करने के बाद से एक दो घंटा बाद तब हम लोग बर्थडे मनाए, क्योंकि एकदम ज़्यादा सारे के सारे थक गए थे लोग। जो भाई थे वो भी थक गए थे लोग सामान ले आ ले आ करके, और हम लोग भी तो बना बना करके थक गए। तो ये देखिए फ़ोटो खींच रहा है लोग केक का। अरे देखिए बच्चों, सारे के सारे बच्चे एकदम खड़े हुए हैं खाने के लिए, देख लिए।
अब अब मनाएगा लो। देखिए, अब मनाए, देखिए, गेट केक काटना शुरू हो गया। अब तालियाँ बजने लगी और भाई मेरा बोल रहा है, काट। और मेरे लड़के का बहुत ज़्यादा नींद आ रही है कुछ, क्योंकि उसकी वो टाइम हो जाती है आठ, साढ़े आठ बजे तक सोने का। तो वो कह रहा था कि मम्मी, मैं सोने जा रहा हूँ। तो मैं बोली कि नहीं, पहले केक कटवा लो, उसके बाद से सोने जाना। देखिए सारे कैसे खा रहे हैं बच्चे खिला भी रहे हैं, ये खुद भी खा रहे हैं लोग, अब उसके मुँह में लगाएँगे लोग। <laughs> ये मेरे बच्चों, ये देखिए पूरा उसको जैसे बंदर बना दिया है लोग। तो ये मेरा लड़का, मेरी बहन के लड़का खा रहा है और उधर सब बैठे हैं लोग। <clears throat> देखिए, ये इसको पूरा बंदर बना दिया है लोग। और <clears throat> हम उतना मतलब नहीं लगाए हैं गुब्बारा वुब्बारा क्योंकि सिंपल तरीके से कर दिए, क्योंकि ऑलरेडी सारे के सारे थक गए हैं लोग तो इसीलिए हम लोग नहीं लगाए और ऊपर ही हम लोग सिंपल तरीके से केक काट दिए। और अब मैं दिखा रही हूँ आपको ये बिरयानी बना करके, जैसे कि पूरा तह तह बिछा रही है लोग। पहले चावल और उसके बाद से सारे चीज़ बिछा करके हम गोश्त डाल के अब उसके बाद से चावल डाल देंगे लोग। ये देखिए फ्रेंड, चावल डाल देंगे लोग। और ये पूरा मतलब रख के और ये सबसे पहले मेरी बहन के घर चला जाएगा और उसके बाद से अपने लिए फिर दोबारा मतलब ऐसे ही लगा लगा करके और फिर खाना स्टार्ट, दम करके और खाना स्टार्ट करेगा लो। तो देखिए पहले धनिया और लाल और चावल और फिर उसके बाद से टमाटर और प्याज का इस पर डाल देंगे लोग। फिर गड़ी और का बुरादा और थोड़ा सा प्याज जो लाल किए हैं उसका मिक्स करके और ऊपर से छिड़क देंगे लोग और फिर उसके बाद से लास्ट में गोश्त डाल के फिर चावल डाल देंगे लोग। मैं इसकी फुल रेसिपी किसी दूसरे ब्लॉग में हम लोग मैं बताऊंगी। तो अभी तो birthday का है और अफ्तारी का एक मतलब चल रहा है फंक्शन birthday का, तो इसीलिए फटाफट कर रहे हैं लोग, क्योंकि आधे बच्चे सो गए हैं लोग और आधे बच्चे जगे हुए हैं लोग, तो इन लोगों के लिए <clears throat> तैयारी फटाफट हो रहा है, क्योंकि बच्चे खा करके सोएंगे लोग तो सबसे अच्छा रहेगा। तो ये देखिए, ये गड़ी का बुरादा है, गड़ी और प्याज का जैसे कि फ्राई करके प्याज डाल करके उसी के बुरादा डाल के उसी में मिला के और डालते हैं। तो देखिए तो देखिए फ्रेंड, मेरे वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और और जो भी गलती हुआ होगा तो प्लीज़ मेरी, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मैं और अच्छा अच्छा वीडियो बना सकूँ। और फिर लाइक और सब्सक्राइब भी कर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं और अच्छा अच्छा वीडियो बनाऊँगी। तो या अब डालने के बाद ये सीधा चला जाएगा भाई लेकर के और ये चला जाएगा बहन के घर पे। ये तो ढक के इसको और वो लोग लेके चले जाएँगे तो ढक के चला जाएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए बाय, अल्लाह हाफिज़। और अस्सलाम वालेकुम। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।